केंद्रीय आरोग्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को एन 95 मास्क को लेकर जरूरी जानकारी दी है। इस मास्क में कोरोना वायरस को फैलने से रोकने में असक्षम बताया गया है। वैश्विक महामारी कोरोना के संक्रमण से बचाव के लिए अभी तक एन 95 मास्क को सबसे बेहतर माना जाता रहा था, लेकिन अब इसके इस्तेमाल पर दुनिया के कई देशों में प्रतिबंध के बाद भारत में भी इसको लेकर चेतावनी जारी की जाने लगी है। महामारी के संक्रमण से संबंधित चिकित्सा विशेषज्ञों ने एन 95 मास्क को कोरोना रोकने में असक्षम पाया है। इसके बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को चेताया है कि कोरोना वायरस को रोकने में यह मास्क सक्षम नहीं है। मंत्रालय ने सभी राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों को पत्र लिखकर चेताया है कि वॉल लगे एन 95 मास्क कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने में सक्षम नहीं है। इस पत्र में राज्यों को कपड़े से तीन लेयर से निर्मित मास्क को सबसे बेहतर बताया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि रेपिरेटर एन 95 मास्क का उपयोग हानिकारक है, क्योंकि यह वायरस को मास्क से बाहर निकलने से नहीं रोकता है। स्वास्थ्य मंत्रालय के स्वास्थ्य सेवा महानिदेशक प्रोफेसर राजीव गर्ग ने राज्यों को लिखे पत्र में कहा है कि एन 95 मास्क के इस्तेमाल पर रोक लगाई जाए। उन्होंने कहा है कि छिद्रयुक्त शोषण यंत्र लगा मास्क वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए अपनाए गए नियमों के विपरीत है। इसमें वायरस मास्क के बाहर आ जाता है। कपड़े से घर में निर्मित मास्क का इस्तेमाल करने के लिए लोगों को प्रेरित करना चाहिए और यह एक बेहतर विकल्प है। गौरतलब है कि दुनिया भर के कई देशों में एन 95 मास्क के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। भारत में सरकार ने इस पर पूरी तरह प्रतिबंध तो नहीं लगाया है, लेकिन इसके व्यापक इस्तेमाल पर रोक जरूर लगाने को कहा है।